नमस्कार दर्शकों, आप सबका स्वागत है इस कार्यक्रम में। दर्शकों, आपको शायद पता चल ही चुका होगा कि हम अभी कहाँ पर मौजूद हैं। जी हाँ, हम मौजूद हैं आर्चरी रेंज में, जहाँ हमारे साथ मौजूद हैं श्री एन Ummer Farooque जी, जो कई वर्षों से बतौर प्रशिक्षक आर्चरी बच्चों को सिखा रहे हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते, thank you.
तो दर्शकों, सबसे पहले हम फारूक जी से ये जानना चाहेंगे कि आप कितने वर्षों से ये सिखा रहे हैं और आपका कैसा अनुभव रहा है?
मेरा आर्चरी में बहुत पहले से ही लगाव था और हम नेशनल पार्टिसिपेंट भी हैं यहाँ से, अंडमान निकोबार से। 2006 और 7 में 8 में हम यहाँ से नेशनल गए थे। हमारे साथ कुछ सीनियर्स आर्चर्स भी थे, उनको देखकर मैं यहाँ से आर्चरी शुरू किया था। जब मैं प्लेयर था, इनके साथ में जाके शुरू किया हुआ था। अभी मैं बतौर कोच के इसे मैं बच्चों को यहाँ कोचिंग करा रहा हूँ। अब ये जनवरी से मैंने रेगुलर क्लासेस शुरू किया है, सुबह और शाम का। दो क्लासेस चलता है हमारा, एक मॉर्निंग सेवन टू नाइन का और एक इवनिंग में साढ़े तीन बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का। तो अभी जनवरी के बाद अभी अभी तक कंटिन्यू क्लासेस चल रहा है। अभी हॉबी क्लासेस भी था एक महीने का, तो हॉबी क्लासेस में भी काफ़ी सारे बच्चे आए थे बाहर से, तो उन्होंने भी नाम लिखवा के वो भी पेरेंट्स के साथ में आकर यहाँ पे ज्वाइन किया है हमें। आर्चरी एक गेम है जो स्टेट लेवल, नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल, ओलंपिक में भी खेला जाता है। तीन किस्म का आर्चरी बोस है, एक नेशनल लेवल में खेलने वाला इंडियन बो है और दूसरा रिकर्व इंटरनेशनल खेलने के लिए और ओलंपिक वगैरह में खेलने के लिए फिर कंपाउंड। तीन तरह का बो होता है हमारे पास में। तो हमारे पास अभी जितने भी बच्चे हैं सब इंडियन राउंड के लिए अपना कोचिंग ले रहा है अंडमान निकोबार में।
जी। तो सर, जैसे कि आपने बताया कि कई सारे बच्चे आपके पास अभी सीख रहे हैं, और उन बच्चों का एज ग्रुप कैसा होता है सर?
मैम, बच्चों का एज ग्रुप ऐसा है, बिगनर्स मैं आठ साल के बाद ही लेता हूँ बच्चों को। आठ साल या सात साल भी हो जाए तो सात साल से लेके सीनियर्स जितने भी बड़े हैं।
बेसिक लेवल से उनको ट्रेनिंग करा के मैं यहाँ पे सिखाता हूँ। तो जो छोटे बच्चे आते हैं उनको तो पहले मैं स्ट्रेचिंग वगैरह, एक्सरसाइज वगैरह और उसके बाद में रबर एक्सरसाइज होता है जिससे इंजरी ना हो। ये गेम ऐसा है कि इसमें इंजरी भी हो सकता है, तो जितने छोटे बच्चे आते हैं उतने छोटे बच्चों को पाउंडेज कम करके मैक्सिमम पाउंडेज 16, 18 और 20, 22 का पाउंडेज देख के ही मैं स्टार्ट करवाता हूँ। आते ही मैं उनको रबर एक्सरसाइज और स्ट्रेचिंग करवाता हूँ, इसलिए कि वो इंजर्ड ना हो और उनका कोई भी तरह का नुकसान ना हो, कोई मेडिकल इश्यूज ना हो, इसीलिए।
जी सर, बहुत ही बढ़िया। और जैसे कि हम यहाँ पे भी देख पा रहे हैं काफ़ी छोटे उम्र के बच्चे हैं, तो इनके साथ डील करने में या इनको जब प्रारंभिक आप सिखा रहे होते हैं वहाँ आपको कैसे चैलेंजेस होते हैं, बच्चों को क्या चैलेंजेस होते हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
अभी चैलेंजेस ये हैं मेरे पास में जो छोटे छोटे बच्चे आते हैं हमारे क्लासेस में, सबसे छोटा वो नित्या है जो करीबन पाँच छः साल का है। वो तो बिगनर्स जब आते हैं हमारे पास तो काफ़ी सारा हमारे पास चैलेंज रहता है, क्योंकि बच्चों को संभालना काफ़ी मुश्किल होता है और उनको मैं ज़बरदस्ती भी नहीं कर सकता कि आपको ये करना है, ये करना है। फिर मैं उनके साथ में मिलजुल के मजाक मस्ती करते हुए, गेम खेलते हुए उनको करवाता हूँ, स्ट्रेचिंग वगैरह सब कुछ करवाता हूँ, रबर स्ट्रेचिंग जो भी है उनको फिर मैं बेसिक लेवल से सिखा के आता हूँ। उसके बीच में फिर कुछ गेम वोम हो जाता है हमारा, ताकि वो कुछ रहे। ये नहीं है कि मेरे पास आ गया, मैं उनको ज़बरदस्ती कराया, दूसरे दिन से वो नहीं आया। तो इसका एक ध्यान देना चाहिए हमें, क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, मन के सच्चे होते हैं, तो वो जैसे भी है उनके हिसाब से हमें ढलना पड़ता है, तो फिर उनके हिसाब से ही हम ढलते हैं।
और क्योंकि गेम भी ऐसा है कि फोकस का बहुत बड़ा रोल होता है और इनका फोकस ड्रॉ करना वो मुझे लगता है कि काफ़ी चैलेंजिंग हो सकता है एक तरह से।
फोकस बोले तो मैम ये गेम थोड़ा डिफ़िकल्ट भी है, क्योंकि बो और एरोस से इंजर्ड भी हो सकते हैं, तो इस वजह से एफओसी की बहुत बड़ा ख्याल रखना पड़ता है, फील्ड ऑफ प्ले। एफओसी में यह है कि गेम खेलने से पहले हमें गेम के बारे में और गेम कैसा होता है उसके बारे में, बो कैसा होता है उसके बारे में, और एरोस डेंजर होता है, और कहीं शूटिंग रेंज में अगर हम लोग शूटिंग करते करते नज़रअंदाज हो गया, थोड़ा सा इधर उधर हो गया, तो बहुत बड़ा इंसिडेंट भी हो सकता है, तो उसका तो बहुत सारा ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। अभी मैं सिंगल ही था तो कुछ सीनियर्स जो मेरे साथ थे पहले से, उनको भी लेके मैं अगर शूटिंग करवा रहा हूँ तो किसी को स्ट्रेचिंग करवा रहा है, किसी को एक्सरसाइज करवा रहा है, किसी को वो एक्सरसाइज करवा रहा है, तो एक लेवल से जहाँ शूटिंग होता है तो बच्चे इधर उधर दौड़ते रहते हैं, उस उनका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, तो फिर ये ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए।
ताकि कोई बच्चा इंजर्ड ना हो जाए।
तो सर हम ये पूछना चाहेंगे कि प्रत्येक वर्ष अप्रॉक्सीमेटली कितने बच्चों को आप तैयार करते हैं नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के लिए?
मैम अप्रोचमेंट तो मैं अभी कुछ बता नहीं सकता क्योंकि हमारे पास अभी सिर्फ इंडियन बो वाले ही बच्चे हैं यहाँ पे, तो ये सिर्फ नेशनली जा सकता है। इसके बाद में इंटरनेशनल जाने के मैं बाद में सोचूंगा, क्योंकि पहले नेशनल खेल ले ये, उनको जानकारी हो जाए कि नेशनल से कैसा इंटरनेशनल में जंप किया जाता है, उसके बाद उनको बो चेंज करना पड़ता है। ये तो सिर्फ नेशनल में चलता है इंडियन राउंड्स। तो यहाँ से अभी हमारा टीम ऐसा तैयार है कि सीनियर्स में अपना टीम इवेंट भी तैयार है, इंडिविजुअल टीम भी तैयार है और मिक्स डबल भी तैयार है। Same as a junior, sub junior, सब में मेरे पास अवेलेबल बच्चे हैं। 100 से अधिक बच्चे हैं अभी आर्चर्स, छः सात से अभी 100 पार कर गया है हमारा आर्चर्स जितने भी है, और सबके पास अपना इंडिविजुअल वो है, एरोज है, जो भी है, पूरा किट के साथ है बच्चे। वो अभी इतना तो हो गया है उनका शूट करते करते कि वो अभी चैलेंज कर सकेंगे। और मैं यही सोचता हूँ कि अंडमान से जो भी रिप्रेजेंट करने के लिए जाएगा, एक बढ़िया सा रिजल्ट आएगा अंडमान को। इससे पहले जो नहीं आया था, कहीं ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा।
जी, जैसे कि आपने रिज़ल्ट की बात की तो उस रिज़ल्ट के पीछे एक बहुत बड़ा जो परिश्रम होता है आपकी तरफ से हो, बच्चों की तरफ से हो, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो जैसे ही बच्चे कोई इवेंट के लिए जाते हैं तो उनकी तैयारी किस तरह से की जाती है? जैसे रेगुलर जो तैयारी होती है उससे थोड़ी अलग होती है, तो वो किस तरह से होती है?
जैसे भी स्टेट खेलने के बाद बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है नेशनल जाने के लिए, तो उनको मैं थोड़ा ज़्यादा टाइम देते हुए उनको पर डे ऐसा शूट करवाता हूँ कि वो कंटिन्यू शूट करते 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 वो अपना शूट को और थोड़ा बढ़िया कर सके। तो हमारे पास अभी यहाँ पे रेंज वगैरह अवेलेबल किया है डायरेक्टर sports ने और सीएस साहब ने। उन्होंने हमें बारिश की वजह से थोड़ा हम बाहर आउटडोर पे नहीं कर पा रहे हैं अभी, और अभी हमारे शूटिंग वगैरह इंडोर में चल रहा है नेताजी स्टेडियम में। तो अभी नेशनल के लिए तो अभी सिलेक्शन होगा बच्चों का, नवंबर में है, सब जूनियर जूनियर और सीनियर्स का है गेम, शेड्यूल आ गया है। तो अभी बच्चे पूरे तैयार हैं, प्रिपरेशन में है। वेकेशन में जितना टाइम मिला था हमें उतना टाइम हमने दिया है उनको प्रैक्टिस करने के लिए। अभी स्कूल्स वगैरह खुल गया है, कुछ सीनियर्स है जो कंटिन्यू आते हैं, शूट करते हैं, टाइम जब भी मिलता है उनको। लेकिन शूट करते समय एज अ कोच ग्राउंड पे प्रेजेंट रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंसिडेंट कभी भी हो सकता है इधर उधर से, तो इसका बड़ा हाँ रेगुलर वॉच रखना पड़ता है। विदाउट कोच मैं किसी को एंट्री नहीं करता हाँ रेंज में कि आप शूट करें। अचानक मेरी तबीयत वगैरह ख़राब हो जाता है, कभी मैं आ नहीं पाता हूँ, तो उस टाइम मैं मना कर देता हूँ। उस दिन मैं उनका वर्कशॉप करवा देता हूँ कि वो अपना बो और एरोज़ बनाएंगे नेक्स्ट डे के लिए शूट करने के लिए।
जी, बहुत बढ़िया। तो तैयारी में जब आप बच्चों को तैयार करते हैं तब उन्हें किस नियम के बारे में बताते हैं, कैसी तरह के नियम हमें फॉलो करने पड़ते हैं जब आर्चरी के कोई इवेंट में बच्चे जाते हैं तो?
अभी यहाँ से हम जब नेशनल के लिए जाते हैं मैम, नेशनल में हर एक चीज़ का F O C field of play का हर एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। जैसे अभी बच्चे लाइन में शूटिंग में खड़े हैं, टारगेट नंबर पे आ गया, हमारे यहाँ से पहले जो जब हम जाते थे पहले फर्स्ट टाइम जब गया था, हमें भी रूल्स के बारे में नहीं मालूम था, हम गलती करने के बाद हमें कार्ड इशू हो जाता था वहाँ पे। तो टेक्निकली लेवल में कुछ गड़बड़ हो जाता है हमारे से, हमें पता भी नहीं रहता है और हमें कार्ड मिला और हमें बाहर किया जाता है तो हमें पता भी नहीं चलता कि हम किस वजह से बाहर हैं। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं उस लेवल पर इनको तैयार करूँ जहाँ पे इनको कोई दिक्कत ना हो, शूटिंग से लेके पूरा अपना फील्ड में जाने तक और अपना शूटिंग प्रैक्टिस करते समय, लेन में खड़ा होते समय, शूटिंग लेन में खड़े होते समय प्रॉपर हम अपना दायरे में ही रहना चाहिए। अगर हमारे आजू बाजू में कोई प्लेयर है, अगर गलती से भी उनको एरो या बो थोड़ा सा टच हो गया और उन्हों-, उन्होंने कॉल किया दूसरे जजेस को, तो हमें कार्ड मिल सकता है। पहले येलो कार्ड दिखाएगा, अगर जानबूझ के किया तो फिर रेड कार्ड दिखा के पूरा टीम ही को बाहर कर देंगे।
बिल्कुल सर, आर्चरी में जब इवेंट के लिए बच्चे तैयार होते हैं तो केवल जो कोच के सामने जो प्रैक्टिस होती है उसके अलावा भी उन्हें अपने डाइट और अपने फिज़िकल स्ट्रेंथ के ऊपर कैसा काम करना चाहिए?
फिज़िकल अपना फिट होना चाहिए, क्योंकि ग्राउंड पे जब हम जाते हैं तो हमारे साथ पूरा इंडिया का स्टेट आता है स्टेट में गेम खेलने के लिए। इवन इंडियन राउंड में thirty six thirty eight state आता है, तो वहाँ से काफ़ी सारे आर्चर्स आते हैं। तो उसमें हमें ये ध्यान देना है कि हम हमारे बच्चों को कितना प्रैक्टिस करा सके। कभी हमारा ये होता है, यहाँ से हम अंडमान निकोबार से जब जाते हैं तो हमारे ट्रैवलिंग में ही ज़्यादा टाइम निकल जाता है, तो वहाँ जाने के बाद हम शायद डेस्टिनेशन में पहुँचते हैं जब गेम होता है उस दिन सुबह सवेरे पहुँचते हैं, या एक दिन पहले जब हमें रिपोर्ट करना रहता है, एक दिन पहले ही रिपोर्ट करना रहता है। कभी हमारा ट्रेन का रिजर्वेशन नहीं होता, कभी जहाज़ नहीं रहता है, कभी टाइम में फ़्लाइट नहीं मिलता है, तो ये सब का बहुत दिक्कत होता है। तो फिर हमारा प्रैक्टिस थोड़ा वहाँ पे मार खा जाता है। बाकी स्टेट ऐसा नहीं है, वो आया ट्रेन में चढ़ा, वहाँ से पहुँच गया स्टेट में, दूसरे स्टेट में गेम था वो पहुँच गए, वो उनको टाइम मिल जाता है प्रैक्टिस के लिए। हमारा इस ट्रैवलिंग के बीच में हमारा थोड़ा मिस हो जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है वो अपना ये प्रैक्टिस। फिर वहाँ जाने के बाद हमें खुद फील्ड ढूंढ के हम ग्राउंड पे जाके उनको बोलते हैं यहाँ से ये करना है, यहाँ पर प्रैक्टिस करना है। इसके बाद में जब रिपोर्टिंग होगा तो आप लोगों को रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करने के बाद हमें इतना पंद्रह से बीस मिनट पहले हमें अपना रेंज पहुंच जाना चाहिए जहाँ पे गेम हो रहा है। वहाँ पे होने के बाद ऑफिशियल प्रैक्टिस होता है। वहाँ पे ऑफिशियल प्रैक्टिस होने के बाद वहाँ लीस्ट लगती है हर स्टेट को कौन सा लेन में, कौन सा टारगेट फेस, कौन सा टारगेट नंबर में और कौन सा टारगेट फेस में चलाना है, उसके हिसाब से शूट करना पड़ता है।
जी, तो जब बच्चे आपके साथ जाते हैं तो वहाँ पे जब आप सिनेरियो देखते हैं तो वहाँ का सिनेरियो और यहाँ जो अंडमान में जो लोकल इवेंट्स होते हैं वहाँ का सिनेरियो यहाँ से कैसा डिफरेंट होता है?
मैं अभी यहाँ पे तो आर्चरी कभी हुआ नहीं है। अब जब बच्चे यहाँ से जाते हैं वहाँ पे जब ग्राउंड देखते ही साथ उनको लगता है हाँ चलो यहाँ पे कुछ हो रहा है, ये है गेम, तो वहाँ पे हमारे साथ में पूरा ग्राउंड में, यहाँ पे तो चार पांच बटरस लगा हुआ है, वहाँ पे पूरा ग्राउंड में 150 से अधिक बटरस लगा रहता है। हर एक बटरस में पाँच से छः लोग शूट करते हैं एट ए टाइम। हमारे साथ इंडियन राउंड भी चलता है, रिकर्व भी चलता है और कंपाउंड भी चलता है नेशनल में। तो उसके बाद उसमें जो अच्छा स्कोर किया वो आगे से आगे राउंड में क्लियर करके जाएगा, तो वो आगे बढ़ते जाएंगे।
तो इन इवेंट्स में हमारे द्वीपों का क्या प्रदर्शन रहा है सर?
लास्ट टाइम हम यहाँ से I think 2023 में दिसंबर में हमारा गेम था राजस्थान में, जूनियर्स और सब जूनियर्स का। तो यहाँ से हमारा पार्टिसिपेंट था बच्चे, यहाँ से पहले बार गया, वहाँ पे शूट किया उन्होंने, उनको बहुत अच्छा लगा और काफ़ी सारा चीज़ सीखने को मिला है। जैसे हम अपने ग्राउंड पे जाते हैं तो वहाँ पे हम ये करते हैं कि हमारा बच्चे को कैसा हम लोग फील्ड के बारे में बताया जाए, क्योंकि उनका नज़ारा पहला बार होता है, वो पहले बार देखता है। तो उसके बाद मैं उनको बताता हूँ ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे। जितना नॉलेज मैं उनको वहाँ दे सकता हूँ और यहाँ से जितना नॉलेज देता हूँ वो सबको वो वहाँ से सीख के गांठ बांध के आते हैं, उसके बाद रेगुलर प्रैक्टिस के लिए आते हैं। लास्ट टाइम जैसा वर्धन नाम का एक बच्चा था मेरे पास में, और जुरॉल फिगर सब जूनियर जूनियर में गए थे यहाँ से, ओरिजिनल ट्राइबल्स हमारा यहाँ का स्टेट आइलैंड से था, दो जूनियर्स में गए थे गर्ल्स, और वर्धन नाम का एक बंदा था वो भी गया था। उनको जब वहाँ देख, वहाँ से जब वो गेम देख के आने के बाद मैं उनको बताऊँ, आपको बता सकता हूँ कि वो बिना मिस करे वो अपना रेगुलर क्लास आता है, ताकि एक एरो भी वहाँ पे उनका गड़बड़ ना हो जाए। तो उनको वहाँ से सीख मिल गया कि हमको जाके वहाँ पे ये करना है। हमारे पास टोटल 36 एरो चलाना पड़ता है, 12 राउंड होते हैं, 36 एरो चलाना है और हर तीन एरो के लिए 90 सेकेंड मिलता है। तो अगर बाई चांस हम शूटिंग रेंज में खड़ा होकर हमारा एक भी अगर एरो मिस हो गया या फिर बाहर चला गया तो बच्चे को बहुत इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि मेरा एरो बाहर चला गया और मेरा मार्क्स कम आ गया।
तो जो जितना अच्छा शूट करेगा उन्हीं का रिजल्ट अच्छा होगा मैम।
और उसके पीछे प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है।
प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है।
तो सर, बच्चों को प्रैक्टिस दिलाते वक्त एक कांस्टेंट मोटिवेशन उनको देना बहुत ज़रूरी होता है और इसमें पूरा पूरा कोच का ही हाथ होता है, ये मेरा मानना है। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बच्चों को सिखाना कोच का फ़र्ज़ है और बच्चे को हम वहाँ उस लेवल तक सिखाते हैं जहाँ पे जाने के बाद बच्चे कभी हमसे ये क्रॉस क्वेश्चन ना करें कि सर ये आपने नहीं बताया, ये हमें नहीं पता था, ये ऐसा हो गया। तो हम वो सारा जानकारी इनको दे रखा है। अभी अभी सीनियर्स और सब जूनियर्स में जितने भी बच्चे हैं उनको प्ले ऑफ ये इसके बारे में, ग्राउंड के बारे में, फील्ड के बारे में सब कुछ पता है। और एज ए फील्ड में मार्किंग करना, कैसे फील्ड में जाता है, कैसे बो को सेट करते हैं, सा, सारा मैं उनको वर्कशॉप वर्कशॉप भी कराता हूँ। जब हम हफ्ते में एक बार शूटिंग करते करते बोर हो जाते हैं, एक दिन मस्ती मौज मस्ती करके हम अपना वर्कशॉप लगाते हैं। उस दिन हम इनका हर एक एरो पॉइंट नॉक वगैरह जो भी है उसको बनाने का काम करते हैं ताकि वो और अच्छा शूट कर सके।
जी। तो जैसे कि आप यहाँ आइलैंड्स में काफ़ी सालों से सिखा रहे हैं, तो आपका तजुर्बा क्या रहा है कि यहाँ, क्योंकि आर्चरी एक ऐसा इवेंट है, ऐसा एक स्पोर्ट है जो कि हम बोल सकते हैं मुख्य जो ग्लैमरस sports है उसमें इसे नहीं गिना जाता, दुर्भाग्यवश नहीं गिना जाता, तो उसमें बच्चों को इन्वॉल्व करना, उन्हें उस चीज़ में आगे बढ़ाना आपके लिए कितना मुश्किल रहा है?
पहले तो मैम आर्चरी के बारे में यहाँ पे किसी को भी नहीं मालूम था। कुछ हमारे साथ में जो सीनियर्स गए थे वो, और यहाँ पे मैंने जब शुरू किया था 2021 में यहाँ पे कोचिंग कराना, कुछ टाइम मिलता था मेरे पास और मेरे को Forest Department से यहाँ पे ओलंपिक एसोसिएशन में मंगाने के बाद यहाँ पे एक महीना का टाइम रहता है या ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन बीस दिन का, पंद्रह या बीस दिन में तो कुछ भी नहीं होगा मैम। अगर आपको आर्चरी करना है तो आपको ग्राउंड से टच होना होगा और हर एक एरो आपका टारगेट फेस में उस हिसाब से मार्किंग होना चाहिए जो हिसाब से आपने प्रैक्टिस किया है। Otherwise no practice no result. तो जैसे आप प्रैक्टिस करोगे, जैसे आप क्लास आओगे, जितना अच्छा क्लास आएगा उतना अच्छा, जितना आप ज़्यादा एरो चलाएगा दिन में उतना आपको बेनिफिट मिलेगा।
जी, तो यहाँ पे जब बच्चे आपके पास आते हैं कोई मुसीबत लेके, तो आप उन मुसीबतों को कैसे डील करते हैं? क्योंकि कई बच्चे होते हैं, जैसे छोटे-छोटे बच्चे हैं यहाँ पे, उनके कुछ ऐसे सवाल होते हैं जो उनके मन में होते हैं, जो आपसे आके पूछते हैं, तो आप उन चीज़ों को कैसे हैंडल करते हैं, किस तरह से उन्हें दिलासा देते हैं या फिर कैसे उन्हें शांत करते हैं?
पहले तो मेरे पास में जितने भी छोटे-छोटे बच्चे हैं ये पहले आते हैं मेरे पास में, सर मेरे को थोड़ा पानी पीना है। बोला यार पानी पी लो, किसने मना किया। तो ये काफ़ी एक्टिव रहता है गेम में, जैसे स्ट्रेचिंग कर लिया थोड़ी देर, उसके बाद में फिर मैं यहाँ शूट कराते रहता हूँ, फिर बार बार आते हैं सर मुझे वॉशरूम जाना है, या फिर मैं उसके हिसाब से फिर उनसे मजाक करके उनके साथ में घुल मिल के मैं बोलता यार चल जाके आ जा, फिर वैसे करके मैं निकाल लेता हूँ इनको कुछ कुछ बोल के।
तो यहाँ पे क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे हैं तो क्या हम यहाँ में से कुछ एक दो बच्चों से बातचीत करके पूछ सकते हैं कि उन्हें अभी आपसे कुछ पूछना है तो पूछ ले, ऐसा कुछ किसी से बात कर सकते?
बिल्कुल, अगर किसी को भी डाउट है गेम्स के बारे में, कुछ भी है, कोई पूछना चाहता है तो ज़रूर पूछ सकते हैं।
मेरा नाम फिगर है। हम पिछले दो साल से आर्चरी खेलते हैं। मेरा ये क्वेश्चन था कि इंडियन बो और रिकर्व बो में क्या डिफरेंस है?
अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ हमारे पास इंडियन बो ही है, रिकर्व बो का अभी हमने स्टार्ट नहीं किया है। रिकर्व इंटरनेशनल के लिए होता है और इंडियन राउंड जो है नेशनल लेवल के लिए होता है। ये दोनों में अंतर ये है, इंडियन राउंड जो है इंडिया में ही खेला जाता है नेशनल, कोई भी स्टेट में, और रिकर्व इंटरनेशनल लेवल का है तो वो बो टाइप ऑफ बो वो अलग है। ठीक है।
मेरा नाम डेस है। मैं दो साल से आर्चरी कर रहा हूँ। और सर मेरा ये सवाल है कि सर अभी एरो चलाते चलाते ना सर अगर स्ट्रिंग ढीला हो जाए तो उसको कैसे टाइट करेंगे सर?
एरो चलाते चलाते अगर आपका स्ट्रिंग ढीला हो जाता है तो उसको क्या है, हम लोग नॉकिंग पॉइंट, ऊपर का बो लिम का जो नॉकिंग पॉइंट है वहाँ पे हमें अपना स्ट्रिंग को फोल्ड करके दोबारा से फिर उसको रीअप्लाई करना है। नॉकिंग पॉइंट में जैसा लग जाएगा उसके बाद फिर आपको खींच के देखना है। इसके बाद भी आपको लगता है कि आपका स्ट्रिंग लूज़ है और आपका एरो प्रॉपर जा नहीं पा रहा आपके रेंज में, तो फिर आपको क्या करना है, आपका जो स्ट्रिंग है उसको हमें चेंज करना पड़ेगा। क्योंकि हम अक्सर शूट करते करते जितना अपना ड्रॉ लेंथ रहता है, ड्रॉ लेंथ के हिसाब से हम खींचते खींचते कभी कभी क्या होता है, स्ट्रिंग का धागा जो होता है, कहीं किस्म का धागा होता है ना स्ट्रिंग में, उसमें से एक आध धागा भी अगर टूट जाए तो वो पूरा फ्लेक्सिबल नहीं रहता है आपका शूट करने के लिए, है ना। तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, हमारा जो स्ट्रिंग है उसको चेंज करना पड़ेगा अकॉर्डिंगली आपका हाइट के हिसाब से और आपके ड्रॉ लेंथ के हिसाब से हमें मेकिंग करना पड़ेगा, नया स्ट्रिंग लगाना पड़ेगा आपके बो में।
मेरा नाम जुरोल है। मैं भी पिछले दो साल से आर्चरी कर रही हूँ। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जब हम नेशनल के लिए जाते हैं, हमारे पूरी टीम के साथ जाते हैं, अंडमान का जो हमारा यहाँ पे वेदर है वहाँ से बहुत बहुत अलग होता है। तो हमा हमने जब लास्ट टाइम राजस्थान गए थे तब वहाँ का मतलब ठंडा गर्मी तो हमारा मतलब यहाँ पे बहुत डिफरेंस है, तो वहाँ जाके कुछ अगर हम अच्छे से भी शूट करें बट वेदर कंडीशंस की वजह से भी हमारा थोड़ा health इश्यूज़ हो जाता है, तो उसके लिए क्या करें सर?
इसके लिए जो है बेटा हमारा आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया जहाँ पे भी गेम होता है, अब देखो आप अंडमान निकोबार से हैं, हमारा यहाँ का वेदर अलग होता है, हिमाचल प्रदेश से कोई आते हैं वहाँ का वेदर अलग होता है, वेस्ट बंगाल से आता है, केरल से आते हैं। केरल और हमारा माना जाए तो एक हिसाब से ही वेदर होता है, बाकी हर स्टेट का वेदर थोड़ा इधर उधर होता है क्योंकि अभी क्लाइमेट चेंज वेदर है, कब क्या हो जाए, कब बारिश हो जाए, कब धूप आ जाए, कोई नहीं बोल सकता। हाँ, हमारे बच्चों को थोड़ा सामना करना पड़ता है यहाँ से बाहर जाने के बाद। वेदर को हम अपना गेम के साथ में वेदर को भी गेम बना के उसके साथ में खेलना चाहिए। अगर मान लो आपको ठंडा ज़्यादा लग रहा है तो आप प्रिकॉशन ज़रूर लें, ठीक है, आप तैयारी के साथ जाए। अभी कभी-कभी ये होता है हमारा कहीं गेम होता है तो उस मौसम में होता है, वहाँ पे ठंडा ज़्यादा होता है, तो आपको ये मान के चलना है आपको अभी आपका गेम कहाँ पे है। मान लो अभी आप जा रहे हैं हिमाचल, ठंडी जगह है, यहाँ से बहुत ज़्यादा ठंडा होता है वहाँ पे, तो वहाँ जाने से पहले आपको अपना जितना भी सामान है, हम यही कोशिश करेंगे जहाँ पे हम जा रहे हैं बच्चों को जहाँ हम शूटिंग के लिए ले जा रहे हैं वहाँ का वेदर का कंडीशन पहले देखते हैं और बच्चों को उसके हिसाब से हम ड्रेसेस और जो भी सामान है वो प्रोवाइड करते हैं ताकि बच्चों को मौसम के चलते कोई भी दिक्कत ना आए।
मेरा नाम धर्मेश है और हम एक महीना से आर्चरी सीखते हैं। सर मेरा सवाल है कि हर एक शूट में फॉलो थ्रू क्यों करते हैं और उससे क्या बेनिफिट है?
फॉलो थ्रो हम इसलिए करते हैं, हर एक गेम में बेटा फॉलो थ्रो होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर गेम के बाद फॉलो थ्रो इसलिए करते हैं कि फॉलो थ्रो करते हुए हमें रिलैक्स करना है, इसीलिए हम फॉलो थ्रो करते हैं। जैसे आप शूट करने के बाद पीछे की तरफ मैं अक्सर बताता हूँ आप लोगों की, अपना एंकर पोजीशन से जब हम फॉलो थ्रो करेंगे तो वो एरो का बेनिफिट के लिए हम फॉलो थ्रो करते हैं। अगर आप एंकर पोजीशन में रखने के बाद जब विदाउट फॉलो थ्रो अगर आप एरो को छोड़ता है, विदाउट फॉलो थ्रो आप अगर जब एरो छोड़ता है तो एरो हम जज नहीं कर पाएंगे, वो एरो बाहर जा सकता है टारगेट फेस से। इसीलिए फॉलो थ्रो बराबर करना है, इसलिए क्योंकि फॉलो थ्रो करने से ही आपका जो एरो है वो आपको स्कोरिंग करेगा। टेन एक्स अगर आप मार रहा है टेन एक्स तो टेन एक्स में ज़रूर जाएगा, इसीलिए फॉलो थ्रो करना बहुत ज़रूरी है हर एक गेम में।
सर मेरा नाम सम्राट है, मैं पिछले एक महीने से आर्चरी सीख रहा हूँ। बो का ऊपर स्टेबलाइजर का काम क्या है?
बो का ऊपर स्टेबलाइजर का काम बेटा, बो बैलेंस को, बो को बैलेंस करने के लिए स्टेबलाइजर लगाया जाता है, जिसमें लॉन्ग बार, शॉर्ट बार और एक्शन होता है। उसको हम जब अपना शूटिंग के लिए जब हम रेस करते हैं तो अपना हाथ के साथ में अपना कंट्रोल को सही करने के लिए बो का स्टेबलाइजर यूज़ होता है।
सर मेरे एक एक क्वेश्चन है कि इंडिकेटर फ्लैग का क्या यूज़ है?
Indicator flag, good question. Indicator flag, आप जब गेम के लिए शूटिंग लाइन में खड़ा होता है, अभी आउटडोर अगर आप गेम खेल रहा है तो आउटडोर जब गेम खेलता है तो हमारा जो टारगेट फेस के ऊपर में जो फ्लैग रहता है, 80 सेंटीमीटर का जो येलो कलर का फ्लैग होता है, वो एयर इंडिकेटेड, एयर का इंडिकेशन करता है। अगर हवा चल रहा है तो सामने में जो फ्लैग लगा हुआ है तो हवा कौन सी तरफ से चल रहा है उसका एयर इंडिकेशन बताता है। इसलिए हम फ्लैग लगाते हैं येलो कलर वाला, जो आपको एयर इंडिकेशन के बारे में बताता है। शूट करते समय कहीं आप अपना शूट कर रहा है और हवा चल गया तो आपका एरो बाहर निकल सकता है। तो एरो को अगर प्रॉपर रखना है तो अगर हवा चल रहा है तो आप उस टाइम शूट मत करिए, जैसे हवा रुक जाता है, फ्लैग इंडिकेशन करना बंद हो जाता है, तब आप शूट करिए। वो हमारा वहाँ से भी ये है कि जब हवा चलते रहे तो हमें शूट करने के लिए नहीं देते हैं हवा के चलते आउटडोर में।
सर मेरा नाम एम गोपिकाश्री है। हम एक महीना से आ रही है जो हम बिगिनर्स में हैं। सर हमको ये डाउट है कि बो में हमको कहाँ निशानी देखना चाहिए।
आपका बो जो है ना बेटा, बो में एक साइटर लगा हुआ है सामने में जो साइटर है, तो आप अभी कौन सा रेंज में खेल रहा है, सब जूनियर या जूनियर, उसके अकॉर्डिंगली आपको शूट करके देखने के बाद अपना साइटर को सेट करना है। स्ट्रिंग, बो और साइटर, ये तीनों को एक लेवल में रख के आपको शूट करना है, ठीक है, तभी आपका वो टारगेट सही जाएगा।
सर मेरा नाम रुशित है और ये टारगेट फेस कितना मीटर का कितना सेंटीमीटर का होता?
Good question. Target face, target face जो है इंडियन राउंड में दो किस्म का टारगेट फेस होता है, ठीक है। एक शॉर्ट डिस्टेंस के लिए 80 सेंटीमीटर का टारगेट फेस होता है और एक लॉन्ग डिस्टेंस के लिए 122 सेंटीमीटर का टारगेट फेस होता है। ओके।
तो जैसे कि हम सभी ने देखा इन बच्चों में कितना उत्साह है, कितनी क्यूरियोसिटी है आर्चरी को लेकर, और इसका श्रेय ज़रूर ज़रूर जाता है हमारे सर को जो इन बच्चों को इतनी अच्छी कोचिंग दे रहे हैं और इनके अंदर इस इंटरेस्ट और इस क्यूरियोसिटी को इन्होंने बनाए रखा है। साथ ही अंडमान में आर्चरी के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो कई ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे। तो हम चाहेंगे कि आगे भी ऐसा ही बढ़ावा बच्चों को मिले पेरेंट्स के तरफ से, सोसाइटी के तरफ से। और सर यहाँ पर है जो आपके सभी समस्याओं का हल लेकर बैठे हैं, तो आप सभी प्रोत्साहन दें अपने बच्चों को। यदि आप में से कोई आर्चरी सीखने में दिलचस्पी रखते हैं तो आप ज़रूर सर से आकर मिलिए। नेताजी स्टेडियम में सर रहते हैं, कार्यरत रहते हैं, और सर से संपर्क करके आप अपने समस्याओं का हल ले सकते हैं और साथ ही आर्चरी के क्षेत्र में यदि आप सीखना चाहते हैं तो सीख भी सकते हैं। तो Khel Khiladi कार्यक्रम में आज बस इतना ही। आप देखते रहिए हमारा कार्यक्रम। धन्यवाद।